वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को ताकि मेरे नए नए वीडियो की जानकारी आपको मिल सके सबसे पहले, और ये बिल्कुल फ्री है।
Hello friends, welcome to our channel comfort learning. आज मैं आपके लिए लाई हूँ ब्रेन डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ जो हम बच्चों के माइंड पावर को इम्प्रूव करने के लिए करवा सकते हैं। और इस एक्टिविटी में बच्चों का बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन लगता है, जो बच्चों को अपनी स्टडी में भी बहुत ज़रूरी होता है। तो ऐसी एक्टिविटी से बच्चों का कंसंट्रेशन पावर बढ़ाया जा सकता है। बहुत सी मम्मीज़ की कंप्लेन होती है कि मेरा बच्चा कभी भी एक जगह पर बैठकर स्टडी नहीं करता, उसका ध्यान उसकी स्टडी में बिल्कुल नहीं रहता। तो ऐसी मम्मीज़ को मेरी रिक्वेस्ट है कि आप बच्चों को ऐसी एक्टिविटीज़ करवाएं जिससे बच्चों का कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगा, तो वो अपने आप ही स्टडी में इंटरेस्ट लेगा। तो चलिए एक्टिविटी देख लेते हैं। फर्स्ट एक्टिविटी है मैचिंग एक्टिविटी। यहाँ पे मैंने सारी मैचिंग एक्टिविटीज़ ही ली हुई है, बट ये सारी मैचिंग एक्टिविटी एक दूसरे में कुछ डिफरेंट है, तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा और ऐसी डिफरेंट एक्टिविटीज़ अपने बच्चे को करवाइएगा। तो फर्स्ट एक्टिविटी है मैचिंग एक्टिविटी। उसमें बच्चे को मैच करना है, बट यहाँ पे मैंने कुछ सर्कल ड्रॉ किए हुए हैं, उसके अंदर कुछ पैटर्न बनाई हुई है। बच्चे को वो पैटर्न के अकॉर्डिंग सामने वाले सर्कल में से वैसे ही पैटर्न आइडेंटिफाई करके उसको मैच करना है। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारी पैटर्न्स बनाई हुई है और बच्चे को पहचानना है कि सर्कल के अंदर कौन सी पैटर्न है और सामने वाले सर्कल में ऐसे ही पैटर्न कहाँ पे है और उसको उसके साथ मैच करना है। यहाँ पे लाइंस वाली पैटर्न है, ये फर्स्ट टू फर्स्ट है, तो यहाँ पे एक दूसरे को मैच करना है। यहाँ पे स्टार है तो स्टार वाली पैटर्न यहाँ पे है, तो बच्चे को ऐसे मैच करना है। ऐसी बहुत सारी पैटर्न है। बच्चा बहुत ध्यान से पैटर्न को देखेगा, दूसरे सर्कल में से उसको आइडेंटिफाई करेगा और उसके साथ मैच करेगा। नेक्स्ट एक्टिविटी है ऐसी मैचिंग एक्टिविटी है। यहाँ पे मैंने कलर्स का यूज़ किया हुआ है। यहाँ पे रेक्टेंगल ड्रॉ करके उसमें कलर किए हुए हैं। उसमें कलर्स में थ्री कलर्स लिए हुए हैं और आ, सारे कलर्स के नंबर्स अलग अलग है तीनों रेक्टेंगल में। उसके अकॉर्डिंग बच्चे को इस रेक्टेंगल में से वही कलर की पैटर्न फाइंड करके उसको उसके साथ मैच करना है। तो बच्चा बहुत ध्यान से देखेगा कि यहाँ पे पहले रेड है, ब्लू है और ग्रीन है। यहाँ पे मैंने तीन ही कलर यूज़ किए हुए हैं, इसलिए बच्चा बहुत कंफ्यूज होगा। तो यहाँ पे इस पैटर्न के रेड, ब्लू एंड ग्रीन जो रेक्टेंगल में कलर है वो रेक्टेंगल को बच्चे को फाइंड करना है। तो रेड ब्लू एंड ग्रीन, तो यहाँ पे पहले ग्रीन रेड ब्लू है, ब्लू ग्रीन रेड है, तो लास्ट में है रेड ब्लू ग्रीन, मतलब कि ये पैटर्न इस पैटर्न के साथ मैच करती है, तो बच्चे को उसको उसके साथ मैच करना है। ऐसे ही ये दोनों रेक्टेंगल को भी मैच करना है। नीचे मैंने ट्रायंगल बनाए हुए, उसमें सेम पैटर्न है, थ्री कलर्स यूज किए हैं हुए हैं और उसके इस रेक्टेंगल के सॉरी ट्रायंगल के अकॉर्डिंग बच्चे को यहाँ पे से यहाँ से आइडेंटिफाई करके उस पैटर्न के साथ वो दोनों मैच करने हैं। नेक्स्ट एक्टिविटी है अल्फ़ाबेट्स एक्टिविटी। यहाँ पे मैंने रैंडमली अल्फ़ाबेट्स लिखे हुए हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने ए के ओ लिखा हुआ है, तो यहाँ से बच्चे को वो ही पैटर्न के पहले ए लिखा हो, फिर के लिखा हो, फिर ओ लिखा हो, ऐसे पैटर्न आइडेंटिफाई करके बच्चे को उसको उसके साथ मैच करना है। और ये मैंने कोई स्पेलिंग नहीं लिखा हुआ है, रैंडमली अल्फ़ाबेट से लिखा हुआ है, क्योंकि हमें छोटे बच्चे को ये जो एक्टिविटीज़ करानी है तो बच्चे को स्पेलिंग अगर नहीं आते हैं तो बच्चा कंफ्यूज होगा, तो ऐसे अल्फ़ाबेट्स का यूज़ करके हम बच्चे को ये एक्टिविटी करवा सकते हैं। ये नेक्स्ट एक्टिविटी बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है। यहाँ पे मैंने ड्राइंग बनाई हुई है, एक ही पिक्चर की ड्राइंग अलग अलग एंगल से बनाई हुई है और वही एंगल बच्चे को सामने वाली लाइंस में से आइडेंटिफाई करके उसको उसके साथ मैच करना है। यहाँ पे मैंने जो पैटर्न बनाई हुई है तो बच्चा बहुत कंफ्यूज करने वाली पैटर्न है, हमें बहुत इजी लगता है बट बच्चे के लिए ये बहुत ही कंफ्यूजिंग है। तो बच्चा ये फर्स्ट जो पैटर्न है उसको उस इसमें से आइडेंटिफाई करना होगा। तो बच्चा पहले तो बच्चे को सब कुछ सेम लगता है, उसके बाद वो धीरे से उसका ध्यान जाता है तो वो उसके साथ मैचिंग करेगा। तो बच्चे का बहुत ही कंसंट्रेशन इस एक्टिविटी में लगता है, तो ये बच्चे के लिए बहुत ही बेस्ट एक्टिविटी है। नेक्स्ट एक्टिविटी इजी है बट बच्चे को इसमें मज़ा आएगा। यहाँ पे मैंने ऐसे ही नंबर्स, जैसे मैंने आ, आगे कलर्स का यूज़ किया है ऐसे मैंने नंबर्स का यूज़ किया है और यहाँ पे थ्री थ्री बलून्स ड्रॉ किए हुए हैं। यहाँ पे पहले बलून में पैटर्न है थ्री फाइव सेवन, तो बच्चे को यहाँ पे वही पैटर्न आइडेंटिफाई करके उसको मैच करना है। ये हम छोटे बच्चे के लिए मैंने ये एक्टिविटीज़ बताई हुई है। अगर हम यही एक्टिविटी बच्चे को बड़े बच्चे को करवाना चाहते हैं तो हम कैसे करवाएंगे? जैसे यहाँ पे मैंने जो नंबर्स लिखे हैं वो तीन तीन लिखे हुए हैं, तो आप उसकी संख्या बढ़ा भी सकती है, फाइव या सेवन नंबर्स का एक ग्रुप बना के उसको उसके साथ मैच करवा सकती है। यहाँ पे ये जो पिक्चर वाली ड्राइंग वाली एक्टिविटी है उसमें हम कुछ टफ ड्राइंग बना के बड़े बच्चे को दे सकते हैं। और ये जो एक्टिविटी है जो हमने अल्फ़ाबेट्स लिखे हुए हैं, हम बच्चों को उसमें सेवन या एट अल्फ़ाबेट्स का ग्रुप बनाएंगे। और यहाँ पे मैंने सारे अलग अलग अल्फ़ाबेट्स लिए हुए। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने ए के ओ लिया लिया हुआ है, तो ए से स्टार्ट होने वाला अल्फ़ाबेट यहाँ पे कोई नहीं है, सिर्फ एक ही ग्रुप है जो ए से स्टार्ट होता है। तो बच्चे को इस लाइन में आइडेंटिफाई करना बहुत इजी होगा। अगर हम बड़े बच्चे को दे रहे हैं तो हमें ग्रुप भी बड़ा बनाना है और ऊपर वाला और उसके नीचे वाला ऐसे दो तीन ग्रुप मैच मैचिंग रखते हैं। जैसे यहाँ पे एक एक ए के ओ लिया हुआ है तो हम सेकंड ग्रुप बना रहे हैं तो उसमें ए और ये तीन में से कोई भी एक ही अल्फ़ाबेट चेंज करना है। जैसे हमने ए यहाँ पे ई ले लिया और यहाँ पे ओ ले लिया, तो ये ऐसे मैचिंग मैचिंग होंगे तो बच्चे बच्चा बहुत कंफ्यूज होगा। और बड़ा ग्रुप होगा तो बड़े बच्चे को वो आइडेंटिफाई करने में इजी होगा और वो उसकी एज के अकॉर्डिंग एक्टिविटी हो जाएगी। तो इस एक्टिविटी को ही हम टफ बना के बड़े बच्चे को करवा सकते हैं। और लास्ट और बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है, ये लाइंस ड्रॉ की हुई है मैंने और उसका उसके नाम दिए हुए हैं और हमें बच्चे को पूछना है कि ये दोनों लाइन में से कौन सी लाइन बड़ी है या कौन सी लाइन छोटी है। ये तो इजी है, बच्चा बोल देगा कि जो सीढ़ी है वो लाइन छोटी है, ए बी है वो लाइन बड़ी है। बट ये मैंने ग्रुप में एक लाइन बनाई हुई है जिसमें ए बी सी एक साथ है, तो उसमें हमें बच्चे को बोलना है कि ए बी लाइंस बड़ी है या बी सी लाइंस बड़ी है। तो बच्चा बहुत ध्यान के साथ देखेगा और बड़ा बच्चा होगा तो जल्दी बोलेगा, बट छोटे को बहुत ध्यान के साथ देखना पड़ेगा कि कौन सी लाइन बड़ी है या छोटी है। यहाँ मैंने एक ही पिक्चर में दो लाइन ड्रॉ की हुई है। अगर बच्चा कंफ्यूज होता है तो वो मेजर मेजरमेंट के अकॉर्डिंग भी आंसर दे सकता है कि कोई स्केल लेके वो उसको इसको नाप कर बोल सकता है कि कौन सी लाइन बड़ी है और कौन सी लाइन छोटी है। तो ऐसी इंटरेस्टिंग एक्टिविटी हम बच्चे को करवा के उसका माइंड पावर इंप्रूव करेंगे और उसका कॉन्सेंट्रेशन लेवल थोड़ा अप कर सकते हैं। ऐसी और भी एक्टिविटीज़ देखने के लिए आप मैं मेरी चैनल पे जा सकते हो और वहाँ पे आपको बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ मिल मिल जाएगी, क्योंकि मैं ये मेरे एक्सपीरियंस के बेस पे शेयर शेयर करती हूँ आपके साथ और मैं बिलीव करती हूँ कि ऐसी एक्टिविटी करवाने से बच्चे का माइंड पावर हंड्रेड परसेंट बढ़ता है। और ये मैंने मेरे बच्चे पे भी अप्लाई की हुई है, बच्चे का कंसंट्रेशन पावर बढ़ता है और बच्चा ये एक्टिविटी बहुत एंजॉय के साथ करता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.